नमस्कार शिक्षार्थियों, आज के NIOS के Community Health ट्रेनिंग प्रोग्राम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप जानते हैं कि Community Health ट्रेनिंग प्रोग्राम में तीन सब्जेक्ट हैं और तीन में जो फर्स्ट सब्जेक्ट है आपका, जो बेसिक लाइफ साइंसेज़ की हम बात कर रहे हैं, उसमें आपका यूनिट सिक्स योग और स्वास्थ्य है। अभी तक आपने ह्यूमन एनाटॉमी फिजियोलॉजी की विषय में पढ़ा, उसके विषय में जाना, आपने हेल्थ के विषय में जाना, हाइजीन के विषय में जाना और घरेलू उपचार भी किस तरह से किए जाते हैं वो भी आपने जानकारी प्राप्त की। फूड के विषय में भी कि किस तरह का जो फूड है वो चाहिए लोगों को, जिससे वो स्वस्थ रह सकें, जिससे वो ठीक रह सकें, तो वो जानकारी भी आपने प्राप्त की। इसी मॉड्यूल के अंतर्गत यूनिट सिक्स में स्वास्थ्य के साथ योग को रिलेट किया गया है, यानी कि स्वास्थ्य सभी चाहते हैं, स्वस्थ रहना हर व्यक्ति चाहता है, तो स्वस्थ रहने के लिए क्या योग का कोई योगदान हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि आज योग को लेकर के सभी उत्साहित हैं। यहाँ तक कि चिकित्सक भी अपनी चिकित्सा करते वक्त जो भी पेशेंट को वो मेडिसिन देते हैं, उसके साथ में कई बार कुछ एक्सरसाइजेज जो योग से संबंधित हैं या योगासन है या प्राणायाम है, वो भी डॉक्टर्स जो हैं वो बताने लगे हैं। तो निश्चित रूप से हम कह सकते हैं कि योग का अपना एक महत्व है और स्वास्थ्य में महत्वपूर्ण भूमिका योग निभाता है। और इस टॉपिक के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर निधि गर्ग, फिजिशियन। मैं उनका बहुत बहुत स्वागत करता हूं स्टूडियो में। बहुत बहुत स्वागत है मैम आपका। तो आपको योग और स्वास्थ्य के विषय में पूरी जानकारी आ, मिलेगी, जो थ्योरेटिकल जो पार्ट है इसका प्रॉपर आपको बताया जाएगा। वैसे प्रैक्टिकल की जो जानकारी है योग से संबंधित कि कौन-कौन से आसन करने चाहिए, कैसे करने चाहिए, कैसी सावधानी रखनी चाहिए, वो आपको प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के माध्यम से भी प्राप्त होगी। यहाँ हम थ्योरी के इस यूनिट सिक्स की बात करते हैं, योग और स्वास्थ्य की। तो डॉक्टर निधि जी, आप इस टॉपिक के विषय में ये जो हमारे शिक्षार्थी हैं, जो विशेष रूप से इनको हम ट्रेनर्स कहते हैं, हेल्थ वर्कर्स के ये ट्रेनर्स हैं, तो इनको प्रॉपर योग के माध्यम से भी ये फर्स्ट एड दे सकें, आपातकालीन स्थिति में भी कुछ क्या हम इसमें कुछ कर सकते हैं और भी स्वास्थ्य को लेकर के हम और क्या बातचीत कर सकते हैं योग के साथ, इसके बारे में इनको बताएं।
नमस्कार शिक्षार्थियों, जैसा कि सर ने आज बताया कि हम योग और स्वास्थ्य के विषय में जानेंगे, तो आइए योग और स्वास्थ्य के बारे में थोड़ी सी चर्चा करते हैं कि योग क्या है और इसका स्वास्थ्य के साथ क्या संबंध है। आइए सबसे पहले जानेंगे हम योग के बारे में कि योग क्या है, क्योंकि आजकल सबसे ज़्यादा क्रेज़ लोगों में योग का है। हर कोई अपने तरीके से योग कर रहा है। योग शब्द का सामान्य अर्थ है जोड़ना, जुड़ना, मिलना, युक्त होना आदि।
संस्कृत में योग शब्द की उत्पत्ति युज धातु से मानी गई है, जिसका अर्थ है स्वयं के साथ मिलन या स्वयं को स्वयं के साथ जोड़ना। शरीर का मन से, मन का आत्मा से और आत्मा का परमात्मा से जुड़ना योग कहलाता है। आइए जानते हैं योग की कुछ मुख्य परिभाषाएं जो विभिन्न विभिन्न महर्षियों के द्वारा दी गई हैं। सबसे पहले जानते हैं महर्षि पतंजलि ने क्या कहा है। अथ योग अनुशासनम, अर्थात योग अनुशासन का वह विज्ञान है जो शरीर, मन तथा आत्मशक्ति का सर्वांगीण विकास करता है। यह परिभाषा उन्होंने जब योग दर्शन शास्त्र लिखा था तब उन्होंने सबसे पहले इसकी शुरुआत की है। अथ योग अनुशासनम, अर्थात योग अनुशासन का वह विज्ञान है जो शरीर, मन तथा आत्मिक शक्ति का सर्वांगीण अर्थात संपूर्ण विकास करता है। वहीं दूसरी जगह उन्होंने कहा है योगश्चित वृत्ति निरोधा, अर्थात योग किसे कहते हैं? जब चित्त की वृत्तियों पर निरोध अर्थात अंकुश लग जाए तो उस स्थिति को हम योग कहते हैं। गीता के अनुसार योगः कर्मसु कौशलम, अर्थात जब आप किसी कर्म को कुशलतापूर्वक अर्थात कौशल से करते हैं तो वह भी योग है। और दूसरा गीता में कहा गया है समत्वम योग उच्यते, अर्थात जब आप किसी समत्व समता की स्थिति में रहते हैं, सुख या दुख का आपका अनुभव नहीं होता है, किसी के साथ ईर्ष्या द्वेष आपको नहीं है, तो उस स्थिति को भी हम योग कहते हैं। आइए अब जानते हैं अष्टांग योग। योग की सबसे बड़ी खासियत है कि इसमें आठ अंग होते हैं, जिसे हम अष्टांग योग कहते हैं। तो इसके क्या-क्या सीढ़ियाँ या सोपान हैं, आइए हम जानते हैं। इसमें आठ हैं जिसको हम अष्टांग योग बोलते हैं। यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि। एक एक करके हम जानते जाएंगे कि यम क्या है, नियम क्या है। सबसे पहले होता है यम, संयम और अनुशासन। यह एक समाज के लिए, सबके लिए होता है, जिसमें कि सबको एक नियम के द्वारा बांधा जाता है, अर्थात संयम और अनुशासन सिखाया जाता है। जब तक एक समाज नियमों में नहीं बंधेगा तो मनुष्य अपने आप को किसी नियम में नहीं बांध पाएगा। इसलिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस या महत्व यम को दिया जाता है। दूसरा है नियम, शरीर व बुद्धि को पवित्र रखना। यह स्वयं के लिए होता है, अर्थात मनुष्य के अपने लिए होता है, जिसमें वह कुछ नियमों का पालन करता है जिससे कि वह अपने आप को स्वस्थ या पवित्र रख सके। तीसरा है आसन, शरीर में स्थिरता और सुख की स्थिति, अर्थात एक ऐसी स्थिति जिसमें व्यक्ति स्थिरतापूर्वक और सुखपूर्वक काफ़ी देर तक बैठ सके। चौथा है प्राणायाम, जिसमें श्वासों पर संयम करना सिखाया जाता है या हम श्वासों पर संयम करना सीखते हैं, क्योंकि जितनी हमारी श्वास चलती है उतना ही हमारा मन चलता है। जैसे जैसे अगर हम श्वास पर नियंत्रण प्राप्त करते जाएंगे तो हम अपने मन पर भी नियंत्रण प्राप्त करते जाएंगे। पांचवा सोपान होता है प्रत्याहार, अर्थात अपने दोषों को दूर करना।
कि जो आपके इंद्रियों के दोष हैं उनको आप दूर करें, यह प्रत्याहार में हम सीखते हैं। छठा सोपान है धारणा, अर्थात चित्त को ध्येय में लगाना, अपने आप को एक ऐसे साधना में लगाना जिसमें हम थोड़ी देर के लिए ध्यान में बैठ सकें। सातवां सोपान है ध्यान, चित्त का एकाग्र होना ध्यान कहलाता है, अर्थात जो धारणा या जिसमें हमने चित्त को ध्येय में लगाया था वहाँ पर चित्त का एकाग्र अर्थात कंसंट्रेटेड हो रहा है, उस चीज़ को हम ध्यान कहते हैं। आठवां और आखिरी सोपान है समाधि, जहाँ पर आपका चित्त स्थिर हो जाए, जहाँ पर आप एक जगह पर काफ़ी देर तक टिक पाएँ, उस स्थिति को हम समाधि कहते हैं। सबसे पहले हम यम के विषय में जानते हैं। यम, जैसा कि हमने देखा कि संयम और अनुशासन को हम यम कहते हैं। यह एक समाज के लिए होता है जिसमें हम उनको एक नियम में बांध देते हैं। यम पांच प्रकार के होते हैं, या इसके हम बोल सकते हैं कि पांच प्रकार हैं: अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह। सबसे पहला है अहिंसा, अर्थात मन, वचन और कर्म से किसी भी प्राणी को कोई कष्ट ना देना। यदि हम किसी को बुरा बोलते हैं, गाली देते हैं, तो यह मानसिक हिंसा होती है जिससे कि हमें नहीं करना चाहिए। दूसरा है सत्य, अर्थात किसी भी विषय को बोलने से पहले हमें उसको पूरा परखना चाहिए। जो आपकी आंखें देखें, जिसको आप सही से देखें, वही आप बताएं, उसे हम सत्य कहते हैं। सत्य बोलने वाला अभ्यासी किसी से डरता नहीं है और किसी से परवाह नहीं करता है। अस्तेय अर्थात चोरी ना करना। यदि हमने किसी की भी चीज़ पूछ के पूछे बिना इस्तेमाल करी है तो वह चोरी कहलाएगा, चाहे वह मन, वचन और कर्म से की गई है। अगर हम किसी की परमिशन के बिना कोई चीज़ प्रयोग में लाते हैं तो वह स्तेय कहलाता है। अगर हम किसी से पूछकर उसकी आज्ञा प्राप्त करके वह चीज़ का इस्तेमाल करते हैं, प्रयोग करते हैं, तो इसे हम अस्तेय कहते हैं। इससे दोनों को फ़ायदा रहता है कि जिससे हमने पूछा है उसको भी अच्छा लगता है और हमें भी मन में कोई ग्लानि भाव नहीं रहता है। ब्रह्मचर्य, ब्रह्मचर्य का अर्थ है कि अपनी इंद्रियों को नियंत्रण में रखना, अर्थात उन पे हर प्रकार का अंकुश लगाना कि जो आपको चीज़ आपके मतलब की नहीं है उनसे अपने आप को दूर रखना। अपरिग्रह अर्थात संचय ना करना। जो एक अभ्यासी है जिसको ईश्वर में विश्वास है, वह कभी भी चीज़ों को संचित करके या भंडार करके नहीं रखता है, क्योंकि उसे विश्वास होता है कि ईश्वर के द्वारा उसे कभी भी किसी चीज़ की कोई कमी नहीं रहेगी। दूसरा सोपान है नियम, अर्थात स्वयं के लिए पवित्रता या बुद्धि का प्रयोग करना, कि जिसमें हम अपने आप को पूर्णतः स्वस्थ या पवित्र करते हैं। इसमें सबसे पहले है शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय, ईश्वर प्रणिधान। ये पांच नियम होते हैं। आइए थोड़ा थोड़ा हम इनके विषय में जानते हैं। सबसे पहले है शौच। शौच का अर्थ है पवित्रता या शुद्धि रखना या करना। यह दो तरह का होता है, आंतरिक शौच और बाह्य शौच। बाह्य शौच में हम जब शरीर की शुद्धि करते हैं उसे हम बाह्य शौच कहते हैं। जैसे अपने आप को पोंछना, नहाना, स्नान करना या अपने आप में सुगंधित पदार्थों का प्रयोग करना, वह बाह्य शौच है। आंतरिक शौच का है जब हम अपने मन की पवित्रता, हम अपने मन को पवित्र करते हैं, विचारों को शुद्ध करते हैं, तो वह आंतरिक शौच कहलाता है। संतोष, दूसरा है नियम में संतोष, कि अर्थात जो भी चीज़ हमारे पास है उसमें हम संतुष्ट हैं, हमें ज़्यादा की लालसा या इच्छा नहीं है, अर्थात जैसा भी है ठीक है, हम सुख दुख सब में एक समान है, हमें इस चीज़ का नहीं है कि हमें दूसरे के पास ज़्यादा क्यों है, हमारे पास कम क्यों है, हम उस चीज़ में संतुष्ट हैं जो हमारे पास है। तीसरा इस नियम है तप, अर्थात अपने आप को, अपनी इंद्रियों को तपाना या तपस्या करना या किसी चीज़ के लिए प्रेरित करना। स्वाध्याय, अच्छी चीज़ों को पढ़ना स्वाध्याय कहलाता है। यह आपका चौथा नियम है। स्वाध्याय, जैसा कि नाम से ही आप जान सकते हैं, स्व अध्याय कि अध्ययन करना, अच्छी अच्छी किताबों को आप पढ़िए, अच्छे अच्छे विचारों को जानिए, तो यह सब स्वाध्याय में आते हैं। पांचवा है ईश्वर प्रणिधान, अर्थात ईश्वर में विश्वास रखना, ईश्वर को मानना या जो भी कुछ आप अपने कर्म करते हैं ईश्वर को ध्यान में रखते हुए करें। आइए अब आसन के विषय में थोड़ा जानते हैं। आसन शब्द संस्कृत भाषा की अस धातु से बना है, जिसके दो अर्थ हैं, बैठने का स्थान अर्थात जिस पर बैठते हैं, जैसे चटाई, दरी आदि का आसन। दूसरा होता है शारीरिक अवस्था, अर्थात बैठने की विशेष प्रक्रिया। इस दूसरे अर्थ से तात्पर्य है कि शरीर, मन तथा आत्मा की संयुक्त अवस्था अथवा शरीर, मन तथा आत्मा एक साथ एक साथ स्थिर हो जाने पर जो सुख की अनुभूति होती है वह स्थिति आसन कहलाती है, जैसे योगासन, उसमें भी पद्मासन, ताड़ासन आदि। आसन की परिभाषाएं देख लेते हैं। महर्षि पतंजलि के अनुसार स्थिर सुखम आसनम, अर्थात बिना हिले डुले स्थिरता के साथ बिना किसी कष्ट के सुखपूर्वक एक ही शारीरिक स्थिति में बने रहना ही आसन है। अर्थात एक ऐसी स्थिति जिसमें कि हम सुखपूर्वक, स्थिरतापूर्वक काफ़ी लंबे समय तक बिना किसी कष्ट के आराम से बैठे रहें, उसे हम आसन कहते हैं।
शारीरिक, मानसिक तथा आत्मिक स्वास्थ्य लाभ के लिए योगासन अत्यंत उपयोगी है। प्राणायाम, यह चौथा सोपान है। प्राण का अर्थ होता है जीवन, श्वसन क्रिया, ऊर्जा या शक्ति, और आयाम का अर्थ है विस्तार, फैलाव, विनियमन, दीर्घीकरण, आत्मसंयम अथवा नियंत्रण। तो प्राणायाम का शाब्दिक अर्थ हुआ प्राणिक ऊर्जाओं का नियंत्रण अथवा प्राणों को विस्तार देना। जो हमारी जीवनीय शक्ति है उसका हम अपने शरीर में सर से लेकर पांव तक, दोनों हाथों में, पैरों में, पूरे शरीर में विस्तार कर रहे हैं, प्रसार कर रहे हैं, विनियमन कर रहे हैं। दूसरी हम ये भी बोल सकते हैं प्राण तथा अपान का योग अर्थात श्वास प्रश्वास पर नियमन तथा नियंत्रण प्राणायाम कहलाता है। महर्षि पतंजलि के अनुसार तस्मिन सति श्वास प्रश्वास यो गति विच्छेदः प्राणायाम, अर्थात आसन की सिद्धि होने के बाद श्वास प्रश्वास की गति को विच्छेद करना प्राणायाम कहलाता है। विच्छेद करने का अर्थ है कि श्वास की स्वाभाविक गति को रोककर यथाशक्ति नियमन, नियंत्रित या सम करना। जब हम आसन को सिद्ध कर लेते हैं उसके बाद जो हमारी श्वास प्रश्वास, जो हम सांस ले रहे हैं, उसकी गति को रोकना, यह प्राणायाम कहलाता है। प्राणायाम की स्थिति आसन को सिद्ध करने के बाद ही आती है। प्रत्याहार, यह पांचवा सोपान है। इंद्रियों को विषयों से हटकर एकाग्र हुए चिन्ह के स्वरूप का अनुकरण करना प्रत्याहार कहलाता है। जैसा कि हम जानते हैं कि पांचवा सोपान है प्रत्याहार, और प्रत्याहार नाम से ही है प्रति जमा आहार, अर्थात इंद्रियों को उनके अनुरूप आहार ना देना। इंद्रियों को जो उनके अनुरूप, जो उनको अच्छा लगता है उसके विपरीत आहार या विषय प्राप्त प्रदान करना, यह प्रत्याहार कहलाता है। प्रत्याहार के द्वारा साधक का इंद्रियों पर पूर्ण अधिकार प्राप्त हो जाता है, अर्थात इंद्रियां साधक के वश में हो जाती हैं। धारणा, यह छठा सोपान है। देशबंध चित्तस्य धारणा, अर्थात बाहर या शरीर के अंदर कहीं भी किसी एक देश में चित्त को ठहराना धारणा है। अर्थात देश का अर्थात यहाँ पर मन शरीर से है कि शरीर के अंदर या बाहर आप किसी भी एक जगह पर अपने चित्त को, मन को थोड़ी देर के लिए एकाग्र कर लें, वह चीज़ धारणा कहलाती है। जैसे कि हम पानी की धार कहते हैं, जब हम पानी को डालते हैं ऊपर से नीचे की तरफ तो एक धार में बहता है, लेकिन उसमें थोड़े से छींटे होते हैं, तो उसको हम, उस अवस्था को हम धारणा कह सकते हैं। मन को एक स्थान पर केंद्रित करना धारणा है। सातवां सोपान है ध्यान। तत्र प्रत्यय एक एकतानता ध्यानम, अर्थात चित्त को निरंतर एकाग्र करने की क्रिया को ध्यान कहते हैं। कि जब हम ध्यान में अपनी एकतानता ले आते हैं तो उसे हम ध्यान कहते हैं। इसका संबंध, इसको हम तेल की धार के साथ रिलेट कर सकते हैं। जैसे कि तेल की धार होती है, उसमें कहीं भी कोई छिटकाव नहीं होता है, ऊपर से नीचे तक एक ही धारा एक ही जैसी बहती है, तो उसको हम ध्यान कहते हैं कि जिसमें आपका मन इधर उधर कहीं नहीं भटक रहा है, एक ही जगह पे लगा हुआ है। समाधि, यह आठवां और अंतिम सोपान है। यह सबसे उच्चतम आपका स्थान रहता है अष्टांग योग का, जिसके लिए कि सभी प्रयत्न करते हैं। ध्यान करते करते जब चित्त ध्येयाकार में परिणत हो जाता है, उसके अपने स्वरूप का अभाव सा हो जाता है, उस स्थिति को समाधि कहा जाता है। अर्थात जब आप ध्यान की स्थिति को काफ़ी लंबे समय तक ले जाते हैं तो उसमें आपको एक साथ हो जाते हैं, आपको अपने स्वरूप का नहीं ज्ञान रहता है कि आप कौन हैं, क्या हैं, क्या कर रहे हैं, तो उस अवस्था को हम समाधि कहते हैं। अभी तक हमने जाना अष्टांग योग क्या है, इसके क्या-क्या सोपान हैं। आइए आजकल जो हम चल रहे हैं कि योगासन क्या है, कैसे किया जाते हैं, तो उसके विषय में हम थोड़ी सी जानकारी प्राप्त करेंगे। एक जन स्वास्थ्य कार्यकर्ता होने के नाते आपको पता होना चाहिए कि आसन क्या है, कितने प्रकार के हैं, किन किन लोगों को कौन-कौन से आसन कराने हैं, किन किन अवस्थाओं में कराने चाहिए, क्या-क्या सावधानियाँ लेनी चाहिए, क्या-क्या सावधानियाँ बरतनी चाहिए, आप कैसे लोगों को जागरूक करेंगे स्वास्थ्य के बारे में, योग के बारे में, तो उसके विषय में अब हम थोड़ी सी जानकारी प्राप्त करेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि आसन के प्रकार कितने हैं। आसन के प्रकार घेरंड संहिता के अनुसार आसनानि समस्तानि यावन्तो जीव जंतवः चतुर्शीति लक्षानि शिवेन अभिहिलानि च तेषां मध्ये विशिष्टानि षोडशोनं शतं कृतं तेषां मध्ये मर्त्यलोके द्वात्रिंशदासन शुभम। अर्थात संसार में जितने जीवों की योनियां हैं उतने ही आसन हैं। जीव योनियां चौरासी लाख मानी गई हैं, अतः आसन भी उतने ही माने गए हैं। इनमें से चौरासी आसन श्रेष्ठ माने गए हैं। इनमें भी बत्तीस आसन अति विशिष्ट और अति अधिक शुभ समझने चाहिए। सबसे पहले जानते हैं बैठकर किए जाने वाले आसन कौन-कौन से हैं। सिद्धासन, पद्मासन, वज्रासन, गोमुखासन, पश्चिमोत्तानासन, उष्ट्रासन, सिंहासन, कुक्कुटासन आदि। ये सब बैठकर किए जाने वाले आसन हैं। जैसा कि आप चित्र में भी देख सकते हैं, कुछ आसन जो बैठकर किए जा रहे हैं। इन सब का आप प्रैक्टिकल में देखेंगे कि कैसे करते हैं, क्या-क्या इनकी स्थितियां हैं, कैसे ये किए जाने चाहिए। खड़े होकर किए जाने वाले आसन कुछ हैं, जैसे गरुड़ासन, ताड़ासन, वृक्षासन, नटराज आसन, चंद्रासन, उत्कट आसन, त्रिकोणासन, वीरभद्रासन आदि। पीठ के बल लेटकर किए जाने वाले आसन हैं उत्तानपादासन, सर्वांगासन, हलासन, कर्णपीड़ासन, पवन मुक्तासन, सुप्त वज्रासन, शवासन, बालासन आदि। पेट के बल लेटकर करने वाले आसन हैं भुजंगासन, धनुरासन, मकरासन, शलभासन, नौकासन, त्रियक भुजंगासन, सर्पासन आदि। आसन के लाभ क्या होते हैं, आप कैसे किसी व्यक्ति को प्रेरित करेंगे कि उन्हें आसन करने चाहिए, तो हम जान लेते हैं कि आसन के लाभ।
योगासन के द्वारा शारीरिक ढांचे अर्थात जो आपका शरीर है वह उसमें अंतर्निहित संपूर्ण मांसपेशियों का व्यायाम होता है। आपको अलग से व्यायाम करने की ज़रूरत नहीं है। यदि आप योगासन कर रहे हैं तो आपके संपूर्ण शरीर का, संपूर्ण मांसपेशियों का स्वतः ही व्यायाम हो जाता है। इससे शरीर सुंदर, स्वस्थ, सुडौल तथा मनोहर बन जाता है। फेफड़े स्वस्थ और मजबूत होते हैं क्योंकि आप आसन के समय श्वासों पर नियंत्रण प्राप्त करते हैं, तो इसलिए आपके फेफड़े स्वस्थ और मजबूत होते हैं। आसनों के नियमित अभ्यास से सभी नस नाड़ियों में रक्त का संचार आसानी से होने लगता है, क्योंकि आपकी जो हड्डियां हैं, आपकी जो मांसपेशियां हैं वो खिंचती हैं, उनमें थोड़ा सा खिंचाव आता है, तो इसलिए रक्त का संचार आसानी से होने लगता है। शरीर को ऊर्जा मिलती है, जिससे व्यक्ति तनाव मुक्त, व्याधि मुक्त, कष्ट मुक्त होकर श्रेष्ठ जीवन व्यतीत कर सकता है। आसन करने से पूर्व क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए, आइए जानते हैं। आसन शौच क्रिया से निवृत्त होने के बाद ही किया जाना चाहिए तथा एक घंटे के पश्चात स्नान करना चाहिए। अर्थात ऐसा ना हो कि आपको प्रेशर हो रहा है या आप अपने दैनिक जो क्रिया है उनसे निवृत्त नहीं हुए हैं और आप आसन करने बैठ गए हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। आपको बताना चाहिए कि शौच क्रिया से निवृत्त होने के बाद ही किसी व्यक्ति को आसन करना चाहिए और आसन करने के एक घंटे के पश्चात ही स्नान करें, ताकि आपके शरीर में जो ऊर्जा है, गर्म शरीर है, तो उस समय एकदम से तुरंत आसन स्नान नहीं करना चाहिए। समतल भूमि पर आसन बिछाकर करना चाहिए। मौसम अनुसार ढीले वस्त्र पहनना चाहिए। आसन खुले एवं हवादार स्थान पर करें ताकि श्वास के साथ आप शुद्ध वायु ले सकें। आजकल जैसे आप देख रहे हैं कि एक छोटे से कमरे में काफ़ी सारे लोग बैठे होते हैं और एसी चलाकर आसन किया जाता है, तो उसमें आप पूर्ण स्वास्थ्य लाभ प्राप्त नहीं कर सकते हैं। आसन हमेशा खुले एवं हवादार स्थान पर ही करना चाहिए। आसन के प्रारंभ में ही अनावश्यक जोर ना लगाएं, अर्थात अपने आप को एकदम से ज़बरदस्ती किसी भी अवस्था में नहीं लाना चाहिए। धीरे-धीरे अभ्यास करना चाहिए, क्योंकि धीरे-धीरे अभ्यास से शरीर लचीला हो जाता है। योगासनों का अभ्यास सबसे महत्वपूर्ण है कि अपनी क्षमता तथा अवस्था के अनुरूप ही करें। जितनी आपकी क्षमता है उसके अनुसार ही आपको योगा योगा आसनों का अभ्यास करना चाहिए। किसी दूसरे को देखकर कि ये ऐसे कर रहा है या वो उतना कर पा रहा है, आपको ऐसा नहीं करना है। आप अपनी क्षमता तथा अवस्था के अनुसार ही योगासनों का अभ्यास करें। किसी को बुखार है, गंभीर रोग है, जोड़ों का दर्द है, तो उसमें आसन ना करें या फिर किसी चिकित्सक के परामर्श अनुसार या योग शिक्षक की देखरेख में ही आसन करें। स्त्रियां मासिक धर्म व गर्भावस्था के दौरान आसन ना करें। सम्यक व सात्विक आहार लें। आसन क्रिया करने के दौरान आसन विधि पूर्वक ही करें। आसन के प्रारंभ व अंत में विश्राम अवश्य करें। आसन के पूर्व यौगिक व्यायाम अवश्य करें, इससे शरीर की जकड़ाहट समाप्त होती है। यहाँ पे यौगिक व्यायाम से हम मान सकते हैं कि जो वार्म अप एक्सरसाइजेज हैं या जो थोड़े से सूक्ष्म व्यायाम हम योगासन करने से पूर्व बताते हैं, वह हमें अवश्य करना चाहिए।
योगासनों का महत्व क्या है कि जैसे स्नान शरीर को निर्मल करता है, वैसे ही आसन मन को निर्मल करते हैं। संपूर्ण शरीर में ऊर्जा का संचार होता है, शरीर की अस्थिरता एवं आलस्य दूर होता है, शारीरिक थकावट कम होती है व मानसिक तनाव दूर होता है, क्योंकि आप अपने श्वासों पर नियंत्रण प्राप्त करते हैं। जब आप श्वासों पर नियंत्रण प्राप्त करते हैं तो आपके मन पर भी नियंत्रण स्वतः ही प्राप्त हो जाता है। अंतःस्रावी ग्रंथियों को प्रभावित करते हैं, जिससे हार्मोनल विकार दूर करने में सहायक होते हैं। सभी जीवधारियों के प्रति प्रेम और सहायता भाव उत्पन्न करते हैं, क्योंकि आसन करते वक्त आप अपने मन पर नियंत्रण प्राप्त करते हैं तो आपको किसी के प्रति इच्छा, द्वेष, ईर्ष्या ये सब भाव उत्पन्न नहीं होते हैं। शारीरिक, मानसिक एवं भावनात्मक संतुलन प्राप्त करने में सहायक होते हैं। योगासनों के साथ साथ सूर्य नमस्कार का भी बहुत बड़ा महत्व है। आजकल सूर्य नमस्कार भी हर कोई करना चाहता है, तो आइए जानते हैं कि सूर्य नमस्कार क्या है। सूर्य नमस्कार योगासनों में सबसे सर्वश्रेष्ठ है। यह अकेला अभ्यासी साधक को संपूर्ण योग व्यायाम का लाभ पहुंचाने में समर्थ है। आदित्यस्य नमस्कारान ये कुर्वन्ति दिने दिने आयु प्रज्ञा बलम वीर्य तेजस तेषां च जायते। अर्थात जो लोग प्रतिदिन सूर्य नमस्कार करते हैं उनकी आयु, प्रज्ञा, बल, वीर्य और तेज बढ़ता है। यह इसका सूर्य नमस्कार के विषय में हमारे शास्त्रों में बताया गया है। यह एक निश्चित योगासनों का समूह है जिसे एक निश्चित क्रम में किया जाता है। सूर्य नमस्कार, जैसे कि आप नाम से ही जान रहे हैं कि सूर्य को हम इसमें नमस्कार अर्थात उसको सैल्यूट कर रहे हैं, उसका हम आदर सम्मान कर रहे हैं। इसमें बारह स्थिति होती हैं, जिसमें सातवीं स्थिति के बाद पांचवीं स्थिति से पहली स्थिति तक पुनरावर पुनरावर्तन होता है। इसके अभ्यास से साधक का शरीर निरोग और स्वस्थ होकर तेजस्वी हो जाता है। यह स्त्री, पुरुष, बाल, युवा तथा वृद्धों के लिए भी उपयोगी बताया गया है, लेकिन वही है कि अपनी क्षमता और अवस्था के अनुसार ही अनुरूप ही आपको यह योगासन या सूर्य नमस्कार करना चाहिए। देखिए, आइए देख लेते हैं कि इसमें स्थिति क्या क्या है। प्रथम स्थिति प्रणामासन की है, जैसे आप इस चित्र में देख सकते हैं कि सबसे पहले नमस्कार की स्थिति है। दूसरी स्थिति हस्तोत्तान आसन की है, तीसरी हस्तोपादासन, चतुर्थ स्थिति अश्व संचालासन, पंचम स्थिति पर्वतासन, षष्ठम स्थिति साष्टांग नमस्कार, सप्तम स्थिति भुजंगासन, अष्टम स्थिति पर्वतासन। अब यहाँ से आपके फिर से रिपीट होने शुरू हो जाएंगे। नवम स्थिति अश्व संचालासन, दशम स्थिति हस्तोपादासन, एकादश स्थिति हस्तोत्तानासन, द्वादश स्थिति प्रणामासन। सूर्य नमस्कार के लाभ क्या हैं? यह एक पूर्ण व्यायाम है जो संपूर्ण शरीर को पूर्ण आरोग्यता प्रदान करता है। शरीर के सभी अंगों प्रत्यंगों को बलिष्ठ व निरोगी बनाता है। मेरुदंड वर्टिब्रल कॉलम स्पाइनल कॉर्ड को व कमर को लचीला बनाता है और वहाँ आए विकारों को दूर करने में मदद करता है। उदर, आंत, आमाशय, अग्नाशय, हृदय और फेफड़ों को स्वस्थ करता है।
समस्त शरीर में रक्त संचार सुचारू रूप से करता है। शरीर के सभी अंगों की मांसपेशियां पुष्ट एवं सुंदर होती हैं। शरीर का मोटापा कम करने में सहायक होता है। बल, तेज व ओज की वृद्धि करता है। मानसिक शांति प्राप्त होती है। आइए अब जानते हैं प्राणायाम के बारे में। जैसा हमने पहले जाना कि प्राणायाम क्या है कि जहाँ पर आपकी श्वास प्रश्वास की गति पर विच्छेद होकर आप विच्छेद करते हैं, आसन के सिद्ध हो जाने पर अपनी जो जीवन ऊर्जा है उसका हम शरीर में जब विस्तार करते हैं तो उसको हम प्राणायाम कहते हैं। तो हमारे शास्त्रों में, हमारी संहिताओं में प्राणायाम के आठ भेद माने गए हैं। नाड़ी शोधन, सूर्यभेदी, भस्त्रिका, उज्जाई, शीतकारी, शीतली, भ्रामरी और प्लावनी। ये प्राणायाम के आठ भेद माने गए हैं। इनके विषय में हम यहाँ पर अभी आपको सिर्फ इतना ही बताएंगे, बाकी इनकी संपूर्ण जानकारी आप प्रैक्टिकल्स जब हम करेंगे तब उसके उसमें लेंगे। थोड़ा सा हम जान लेते हैं कि प्राणायाम में हम करते क्या हैं या क्या-क्या चीज़ें हमें प्राणायाम में पता होनी चाहिए। श्वास प्रश्वास के संचालन को योग में निम्न प्रकार से वर्णित करते हैं। रेचक, श्वास को नासिका से बाहर निकालकर उसकी स्वाभाविक गति पर नियंत्रण करना रेचक कहलाता है। जब हम श्वास छोड़ लेते हैं तो उसको जब हम जहाँ पर है रोक लेते हैं तो उसको हम रेचक कहते हैं। पूरक, श्वास को नासिका से अंदर खींचकर उसकी स्वाभाविक गति पर नियंत्रण करना पूरक कहलाता है। अर्थात जब हम श्वास लेते हैं तो उसको हम पूरक कहते हैं। कुंभक, श्वास प्रश्वास दोनों गतियों पर नियंत्रण से प्राण को जहाँ का तहाँ रोक देना कुंभक कहलाता है। अर्थात यदि हम सांस ले रहे हैं, सांस लेने के बाद उसको हम अंदर ही रोक लेते हैं तो हम उसे कुंभक कहते हैं, या फिर अगर हम श्वास छोड़कर उसको बाहर ही रोक देते हैं तो वह बाह्य कुंभक कहलाता है। अब हमें प्राणायाम करते समय क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए, क्या-क्या सावधानियां अपने साधकों को बतानी चाहिए, ये हम जान लेते हैं। प्राणायाम से पहले अपनी नासिकाओं को अच्छी तरह से साफ कर लें। पद्मासन, सुखासन, स्वस्तिकासन, वज्रासन आदि किसी भी ध्यानात्मक आसन में बैठें। स्थिरतापूर्वक मेरुदंड को सीधा रखें और सुखपूर्वक पूरे आत्मविश्वास के साथ बैठें। प्राणायाम का चयन अपनी शारीरिक परिस्थिति के अनुसार करें। जो प्राणायाम शरीर में गर्मी उत्पन्न करते हैं उन्हें गर्मियों में और जो शीतलता लाते हैं उन्हें सर्दियों में ना करें। अभ्यास करने वाली जगह शुद्ध, स्वच्छ और शोर शराबे से रहित हो। मूत्रादि के वेग में इसे नहीं करना चाहिए, हमेशा वेगों से निवृत्त होकर करना चाहिए। दमा, उच्च रक्तचाप तथा हृदय रोग से पीड़ित रोगी अपनी अपनी सीमाओं व क्षमताओं का ध्यान रखते हुए योग शिक्षक के मार्गदर्शन में ही प्राणायाम करें। भोजन करने के तुरंत बाद कभी भी प्राणायाम का अभ्यास नहीं करना चाहिए।
प्राणायाम के लाभ क्या हैं? यह दीर्घायु प्रदान करता है, मन की चंचलता दूर होती है, तनाव, चिंता से मुक्ति मिलती है, शरीर में तेज, बल और ओज को बढ़ाता है। इसका अभ्यास सभी प्रकार के विषय विकारों जैसे काम, क्रोध, लोभ, मोह, इच्छा, द्वेष आदि से दूर करता है। बुढ़ापा दूर होता है, शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, कब्ज, अपच एवं पाचन संबंधी सभी समस्याओं से छुटकारा मिलता है। सबसे महत्वपूर्ण क्या है, प्राणायाम के अभ्यास से फेफड़ों की क्षमता बढ़ती है तथा अधिकतम वायु संचार करने में फेफड़े सक्षम होते हैं। तो शिक्षार्थियों, आज हमने योग और स्वास्थ्य के विषय में जाना कि योग क्या है, किसे कहते हैं, योग में अष्टांग योग क्या है, आसन क्या है, प्राणायाम क्या है, इनको करते समय किन किन सावधानियों को बरतना चाहिए, इनके क्या लाभ हैं, कौन-कौन लोग इन्हें कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान में रखते हुए अन्य लोगों को बतानी चाहिए व समझानी चाहिए कि वो ज़्यादा से ज़्यादा इन चीज़ों को करें और ताकि स्वास्थ्य का लाभ प्राप्त करें। धन्यवाद।